नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं मधुबाला, आप देख रहे हैं ek news 24। बता दूं आपको कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यानी कि मैं बात कर रही हूं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, जिनकी बात करते ही नहीं थक सकते हैं। आपको बताते चले, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ करने से कोई भी नहीं थक सकता है। जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के लिए, जनता के लिए काफी कुछ करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ तक कि बताते चले आपको, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आखिर खासम खास इंसान कौन बन गए हैं, आखिर उनका नाम किसका नाम आ रहा है, ये भी बहुत बड़ी बात हो जाती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सबसे ज्यादा अगर अभी विश्वास है, अगर किसी पे वो विश्वास कर रहे हैं, तो सबसे पहले आपको बता दूं केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान को, ललन सिंह को, और वहीं पर बात कर ले तो जीतन राम मांझी को। आखिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये तीनों पे इतना ज्यादा भरोसा क्यों कर रहे हैं, आखिर क्या कुछ मामले हैं, आखिर विश्वास करने की बात कहां से शुरू होती है, तो आज आपको हम विस्तार से बताने जा रहे हैं कि आखिर देश के प्रधानमंत्री क्या कुछ भरोसा जता रहे हैं। आपको बताते चले, जिस तरीके से चिराग पासवान आए दिन काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं, वहीं पर बात कर लेते हैं ललन सिंह की, जीतन राम मांझी की, तो सारे लोग एक्टिव नजर आ रहे हैं। और आपको बता दें यहाँ पर कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काफी ज्यादा भरोसा भी जता रहे हैं इन लोगों पे, तो देखना आखिर दिलचस्प होगा। आपको विस्तार से बताते हैं और आप वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चिराग पासवान, जीतन राम मांझी और ललन सिंह पर पीएम मोदी का विश्वास लगातार बढ़ता जा रहा है। केंद्र सरकार ने नीति आयोग के कई नई टीम में इन तीनों मंत्रियों को अहम जिम्मेदारी भी दे दी है, सौंप दी है। दिनों को आमंत्रित सदस्य बनाया गया है। आपको बता दें कि सियासी गलियारों में चर्चा है कि चिराग मांझी और ललन सिंह के नीति आयोग का सदस्य बनने के बाद बिहार के स्पेशल स्टेशन मिलने की उम्मीद बढ़ गई है। केंद्र सरकार में मंत्री चिराग पासवान, जीतन राम मांझी और राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह की हैसियत और ज्यादा बढ़ गई है। दरअसल केंद्र सरकार ने 16 जुलाई यानी कि आपको बता दें मंगलवार को नीति आयोग का पूर्ण गठन किया था। केंद्र सरकार ने कृषि और किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान को नीति आयोग का नया पदेन सदस्य बनाया है। वहीं बिहार से ललन सिंह, चिराग पासवान और मांझी को भी अहम जिम्मेदारी सौंपी गई थी।
केंद्र सरकार ने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग मंत्री जीतन मांझी, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री ललन सिंह और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री चिराग पासवान को नीति आयोग में शामिल कर दिया है। बता दें आपको, इस तीन मंत्रियों को नीति आयोग में शामिल करने से बिहार की स्पेशल स्टेटस की डिमांड को और ज्यादा तवज्जो मिलने की उम्मीद भी बताई जा रही है। बिहार सरकार में मंत्री विजय चौधरी पहले ही कह चुके हैं कि नीति आयोग की हालिया रिपोर्ट बिहार के लिए विशेष राज्य का दर्जा या फिर विशेष आर्थिक सहायता की मांग को औचित्य प्रदान करती है। आपको बता दें, नीति आयोग में विशेष आमंत्रित सदस्यों के तौर पर स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री जेपी नड्डा, भारी उद्योग मंत्री एच डी कुमार स्वामी, नागरिक उड्डयन मंत्री के आर नायडू को शामिल किया गया है। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नीति आयोग के अध्यक्ष बने रहेंगे। उपाध्यक्ष और अन्य पूर्णकालिक सदस्यों के पद में कोई बदलाव नहीं किया गया है। आपको बता दें, एक जानकारी जारी हुई है कि राष्ट्रपति भवन की अधिसूचना में कहा गया है, प्रधानमंत्री ने नीति आयोग के पूर्ण गठन को मंजूरी दे दी है। सुमन के बेरी उपाध्यक्ष पद पर बने रहेंगे। वीके सारस्वत, रमेश चंद, वीके पाल और अरविंद विरमानी पूर्णकालिक सदस्य बने रहेंगे। उल्लेखनीय है कि पदेन सदस्यों में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, गृह मंत्री अमित शाह और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन शामिल हैं। नीति आयोग सरकार के थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है। यह केंद्रीय और राज्य स्तर पर सरकारों को सलाह देता है। तो आपको बता दें कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीनों को खासम खास मान रहे हैं, अहम भूमिका दे रहे हैं, तो ये बड़ा बात हो जाता है। आखिर तीनों पे इतना ज्यादा भरोसा जताना और देश के प्रधानमंत्री का भरोसा जताना तो एक कहीं बड़ा बात हो जाता है। और आपको बता दें, जिस तरीके से तीनों पर भरोसा जताना यानी कि बिहार के लिए काफी गर्व की बात हो जाती है। लगातार बिहार को विशेष राज्य के दर्जे की मांग की भी लगातार जिक्र चल रही थी। कई दिग्गज नेता भी बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने की मांग कर रहे थे, लेकिन अब यहाँ पे बड़ा खुलासा हो रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस तरीके से भरोसा जता रहे हैं, तो कहीं ना कहीं बिहार में अच्छा कुछ होने वाला है, कुछ अच्छा मिलने वाला है। देखना दिलचस्प होगा। अगले वीडियो में आपके साथ साझा जरूर करूंगी क्या कुछ फैसला आता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, क्या कुछ फैसला होता है चिराग पासवान का, जीतन राम मांझी का, ललन सिंह का, क्या कुछ खुलासा होता है सामने, अगले वीडियो में जरूर साझा करूंगी। तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा, धन्यवाद। अगर आप हमारे YouTube चैनल ek news 24 को देख पा रहे हैं तो हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। यदि आप अगर हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।